hello everyone, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल में। तो आज की वीडियो में मेनली बताऊंगा जब आप भर्ती में 1600 मीटर Running करने जाते हो तो किन किन चीज़ का आपको ध्यान रखना है, टिप्स बताऊंगा, ट्रिक्स बताऊंगा ताकि जो 1600 मीटर है आपकी अच्छे से निकल जाए। मेनली होता क्या है, जिसका ग्राउंड में टाइम 4:40 भी आता है ना दोस्तों, जब वो देखता है इतनी सारी भीड़ तो काफ़ी दिक्कतें होती हैं। तो मेनली यही बताऊंगा कि अगर आप धाकड़ प्लेयर भी हो फिर भी ये टिप्स जान लो ताकि आपको दिक्कत ना हो, जब भी भर्ती आओ आप अच्छे से अपनी Running निकाल पाओ। दोस्तों चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक कर दो ताकि अब मेरा कॉन्फिडेंस लेवल है वो काफ़ी बढ़ जाए, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों सबसे पहले अपनी Running को कभी बंद ना करें, ठीक है। अगर आपकी भर्ती 2, 3, 4 महीने बाद भी है तो अपनी जो Running है वो कंटिन्यूस में रखें, रेगुलर रहें ताकि आपको बाद में दिक्कत ना आए, ठीक है। तो मेनली अब मैं बताता हूँ, अगर आपकी भर्ती है जैसे 3-4 दिन बाद भर्ती है तो 2 दिन पहले ही प्रैक्टिस करें, उसके बाद ना करें, ठीक है। 2 दिन का गैप रखोगे तो काफ़ी अच्छा मिलेगा, ठीक है। सपोज आप दोस्तों जाते हो भर्ती में, ठीक है, भर्ती में जाते हो और वहाँ आपको काफ़ी लंबी लाइन लग जाती है, तो वहाँ मेनली आपको बैठा दिया जाएगा। तो दोस्तों आपको उस हिसाब से बैठना है कि आपके पैर थके ना। अगर आप जो पालती मार के बैठोगे ना तो आपके पैर थक जाएंगे, काफ़ी दिक्कत होगी। तो मेनली क्या करना है, आपको जो पैर है आपको खोल के रखना है। खोल के रखोगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। खोल के रखोगे तो आपके क्या पैर भरेंगे नहीं, और आप जब आप Running करने वाले होगे तो आसानी होगी। और अब दोस्तों मानोगे नहीं, मैंने काफ़ी लोगों को देखा है जो कि फालतू में चिल्लाते रहते हैं, आवाज़ करते रहते हैं, एक दूसरे से बात करते रहते हैं, तो इसमें आपकी एनर्जी वेस्ट होती है, ठीक है। आप बैठो, चुपचाप रहो, किसी से बात मत करो, बस मेन फोकस रखो कि हाँ मैं जब मैं ग्राउंड में जाऊंगा तो मेरे को किस हिसाब से फर्स्ट पहला राउंड मारना है, फिर सेकंड किस हिसाब से मारना है। मतलब अपने दिमाग में प्लानिंग करो, सोचो भी, Running के बारे में सोचो कैसे मुझे इन बंदों को काटना है। सबको ये समझो कि यार हाँ ये कॉम्पिटिटर है मेरा, सभी को कॉम्पिटिटर समझो और ये सोच कर रहो कि कुछ भी हो जाए मुझे आज के दिन अपनी Running मारनी है और मुझे एक्सीलेंट में आना है। हालांकि जब मैं गया था भर्ती में Running करने तो मेरा टाइमिंग काफ़ी अच्छा था, मेरा 4:45-50 तक मेरा टाइमिंग आ जाता था, ठीक है। और जब मैं ग्राउंड में गया तो मैं काफ़ी नर्वस हो रहा था क्योंकि वहाँ पर बंदे मेरे को ऐसे लग रहे थे खतरनाक खतरनाक कि यार ये तो मेरे से भी तगड़ा होगा, मेरे से भी तगड़ा होगा। लेकिन जब यार ग्राउंड में तुम खुद Running करोगे ना, थोड़े नर्वस होगे, बट ये कभी मत सोचो, ये सोचना यार मुझे कुछ भी हो जाए मेरे को बस भर्ती होना है, ठीक है। तो मेनली यही सोच रखना अपनी। और जब आपको 50-50 की जब लाइन लग जाती है ना, जब आप Running करने वाले होते हो, कोशिश ये रखना कि भाई पीछे ना लग जाओ, चटकी मार के आगे लग रही कोशिश करना। क्योंकि अगर जो अच्छे से अच्छा बंदा भी होता है ना, अगर पीछे से लग गया, क्योंकि पीछे ही 100 मीटर की समथिंग लाइन लग जाती है, 400 450 बंदे दौड़ते हैं, तो अगर आप पीछे लग गए तो बहुत ही ज़्यादा मैं कहूँगा मुश्किल हो जाता है आपके लिए आगे निकलना। तो कोशिश करो कि आगे लगो, वो भी बीच में मत लगना, बीच में लगोगे तो गिरते भी बंदे हैं। मैं फर्स्ट राउंड में गिर गया था, लेकिन मेरी प्रैक्टिस अच्छी थी, किस्मत अच्छी थी, दुआएँ थी भगवान की, जो मैं फर्स्ट बार में ही हो गया था, ठीक है। तो मैं भी गिर गया था। तो कोशिश करो गिरना नहीं, गिरने से बहुत दिक्कत आती है, ठीक है। तो कोशिश करो साइड में लगो, बीच में मत लग जाना, बीच में लग जाओगे तो दिक्कत है। अगर बीच में आप आगे लग जाते हो ना तो 100 मीटर तो आपको बुरी तरह खींचना है। खींचना इसलिए पड़ता है ताकि आप जो भीड़ है भीड़ से निकल जाओ। भीड़ से एक बार निकल गए ना, फिर बस आप खुद समझ में आ जाएगा कि यार मेरे को किस हिसाब से दौड़ना। अगर आपकी प्रैक्टिस है ना तो खुद दिमाग आपका काम करेगा कि किस हिसाब से दौड़ना है। तो आगे लगना है, साइड में लगना है, या राइट साइड में लग जाओ या लेफ्ट साइड में एकदम कोने पे लग जाओ, तो बहुत अच्छा रहेगा। तो हम सब जानते हैं कि अगर शरीर हमारा वार्म अप रहता है तो Running करने में काफ़ी आसानी रहती है, लेकिन उस समय पे क्या आपको वार्म अप करने का मौका बिल्कुल नहीं मिलेगा, ठीक है। तो मैंने क्या किया था, मैं अपना बताता हूँ, मैंने अपनी भर्ती में क्या किया था। मैंने दोस्तों मैं क्या मूव लेके गया था, ठीक है, मूव लेके गया था। तो मैंने अपने हाथों पे मूव लगाया और जो मेरी टांगें हैं, ठीक है, पैर और जांघ दोनों में मूव मसल ली थी समथिंग मैं कहूँगा 3-4 मिनट पहले ही मसल ली थी। उससे क्या हो गया, पैर हीट हो गए और जब मैंने 100-200 मीटर जब स्प्रिंट मारी ना, मतलब बुरी तरह खींचा, तो मुझे बिल्कुल दिक्कत नहीं हुई। तो ऐसे आप भी कर सकते हो, ठीक है। दोस्तों जो मैंने बताया ना 2 दिन आपको गैप लेना है, वो 2 दिन में दोस्तों आपको मेनली कौन सा खाना खाना है, कोशिश करना कि आप कार्बोहाइड्रेट वाला खाना खाएं जिसमें आपको कार्बोहाइड्रेट मिले, ठीक है। और मैंने डेयरी मिल्क काफ़ी खाई थी। डेयरी मिल्क से ऐसा बताते थे मेरे उस्ताद जो सीनियर थे, वो बताते थे कि डेयरी मिल्क काफ़ी हेल्प करेगी, तो मैंने वो खाई थी और मेरे को काफ़ी हेल्प भी मिला था, ठीक है। जूस वगैरह पिए, मैं कहूँगा वो 2 दिन में कुछ स्पेशल डाइट लेना, अच्छी डाइट लेना, और इंजेक्शन ये सब के चक्कर में मत रहना। मैंने बहुत से लोग देखे हैं जो कि क्या करते थे, Running करते करते उन्होंने अपनी जांघों में इंजेक्शन लगाया है, और मैंने ये भी देखा है कि वो आ भी जाते हैं। बट मैं कहूँगा ये सब चीज़ ठीक नहीं है, ये सब इनके चक्कर में मत रहें, आप बस मेहनत पे विश्वास रखें दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।